हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 11 के हिंदी से Chapter 8, जिसका शीर्षक है उसकी माँ। इस पाठ के सारांश को जानेंगे, जिसके लेखक हैं पांडेय बेचन शर्मा उग्र। इस कहानी में देश की बुरी अवस्था से चिंतित युवा पीढ़ी के विद्रोह के रूप में प्रस्तुत किया गया है। इस अवस्था के लिए युवा पीढ़ी शासन तंत्र को दोषी मानती है और उसे उखाड़ फेंकना चाहती है। इस नई पीढ़ी के विद्रोह के स्वर राजसत्ता के विद्रोह में खड़ी है। वहीं पूर्ववर्ती बुद्धिजीवी समाज अपनी सुविधा के लिए राजसत्ता के तलवे चाटने को तैयार है। इन दोनों के बीच में है एक माँ जो अनेकानेक प्रयासों के बावजूद व्यवस्था की चक्की से अपने बेटे को बचा नहीं सकी। इस कहानी में ममतामयी माँ का सजीव चित्रण हुआ है। इस पाठ के सारांश को जानने से पहले हम लेखक का परिचय जानते हैं। पांडेय बेचन शर्मा लेखक का नाम है। इनका जन्म 1900 ईस्वी के उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के चुनार नामक गांव में हुआ। परिवार में अभावों के कारण व्यवस्थित शिक्षा पाने का अवसर नहीं मिला, किंतु अपनी नैसर्गिक प्रतिभा यानी प्राकृतिक के नेचुरल प्रतिभा और साधन से अपने समय में चर्चित अग्रणी गद्य शिल्पी के रूप में पहचान बना ली। उन्हें कवि मित्र निराला की तरह पुरान पुरातन पंथियों का कठोर विद्रोह सहना पड़ा। पत्रकारिता से निरंतर संबंध रहा है। उनकी मृत्यु उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। बेचन शर्मा के कुछ मुख्य रचनाएं भी हैं। पंजाब की महारानी, रेशमी पोली इमारत, कंचन सी साया, काल कोठरी, कला का पुरस्कार। ये कहानी संग्रह है जो बेचन शर्मा ने लिखी। उपन्यास के रूप में चंद हसीनों का खकूत, चंद हसीनों का खतूत, बधुओं की बेटी और दिल्ली का दलाल, मनुष्यानंद इत्यादि जो उपन्यास संग्रह है। उन्होंने आत्मकथा भी लिखी जिसका नाम अपनी खबर है। नाटक भी लिखा महात्मा ईसा, संपादन भी किया आज विश्वमित्र स्वदेश बीणा स्वराज्य विक्रम का। उनकी जो भाषा शैली थी वो बेहद ही सरल, सहज, भावपूर्ण थी, ओजपूर्ण, व्यंग्यपरक और उद्योत बोधन शैली में थी। अलंकृत और व्यवहारिक भाषा का प्रयोग वो करते थे। यह कहानी स्वाधीनता संग्राम से प्रेरित कहानी है। लेखक ने देश को आजाद कराने के लिए कुछ युवकों द्वारा, कुछ नौजवानों द्वारा दिए गए बलिदान का मर्म स्पर्शी चित्रण किया है। एक दिन दोपहर के समय लेखक कुछ पढ़ने के विचार से पुस्तकालय जाता है, तभी शहर का पुलिस सुपरिटेंडेंट उससे मिलने आता है। पुलिस सुपरिटेंडेंट उसे लाल के फोटो दिखाकर लाल के विषय में पूछताछ करता है। लेखक बताता है कि वह उसके मैनेजर रामनाथ का पुत्र है और रामनाथ की मृत्यु हो चुकी है। लाल कॉलेज में पढ़ता है और अपनी बूढ़ी माँ के साथ दो मंजिले मकान में रहता है। उनका खर्च लेखक के पास रखी हुई उसके पिता की जमा पूंजी से चलता है। पुलिस सुपरिटेंडेंट लेखक को लाल से सावधान रहने को कहकर चला जाता है। लेखक लाल की माँ को बताता है कि वह लाल को समझा दे कि लाल क्रांतिकारियों से दूर रहे, अन्यथा उसे दंड भोगना पड़ेगा। तभी लाल अपनी माँ को बुलाने आता है तो लेखक उसे समझाने का प्रयास करता है कि वह ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध षड्यंत्र करना छोड़ दे। लाल उसके साथ तर्क वितर्क करता है और वह कहता है कि वह देश को पराधीन नहीं देख सकता और देश को स्वतंत्र कराने के लिए कुछ भी कर सकता है। जो राष्ट्र किसी अन्य राष्ट्र के नागरिकों की स्वतंत्रता का दमन करता है, ऐसे दुष्ट राष्ट्र ब्रिटिश सरकार के सर्वनाश में अपना योगदान देना चाहता है। एक दिन लेखक घर आता है तो अपनी पत्नी को लाल की माँ से बात करते देखता है। वह लाल की माँ से लाल के मित्रों के विषय में पूछता है। वह बताती है कि लाल के सभी मित्र मस्त, हंसौड़े और ज़िंदा दिल हैं। वे सभी उसे भारत माता कहते हैं और खूब बहस करते हैं। लेखक ने पूछा कि क्या वे लड़ने झगड़ने, गोली, बंदूक की बातें भी करते हैं? तो वह सरलता से कहती है कि उनकी बातों का कोई मतलब थोड़े ही होता है। चार पाँच दिन बाहर रहने के बाद लेखक घर आता है तो लाल के घर सन्नाटा दिखाई देता है। उसकी पत्नी उदास मुख से उसे बताती है कि लाल की मां पर भयंकर विपत्ति आई है। पुलिस ने उसके घर की तलाशी ली, जिसमें पिस्तौल, कारतूस और कुछ पत्र ढूंढ निकाले। उन पर हत्या, षड्यंत्र और सरकारी राज्य के उलटने के आरोप लगाए और उन पर मुकदमा चलाया गया। सरकार के डर से कोई वकील उनकी पैरवी करने के लिए तैयार नहीं है। मुकदमा लगभग एक वर्ष तक चला। लाल की मां ने घर का सारा सामान बेचकर एक वकील को उनकी पैरवी के लिए तैयार किया। वह लाल और उसके साथियों को दोषी नहीं मानती थी। वह समझती थी कि यह पुलिस की चालबाजी है। वह उसे बचाने के लिए निरंतर दौड़ धूप करती रही। उसका शरीर अत्यंत कमज़ोर हो गया, किंतु उसके सारे प्रयत्न व्यर्थ हो गए। अदालत ने लाल, बंगड़ और उसके दो साथियों को फांसी तथा अन्य दस लड़कों को सात वर्ष की कड़ी सजा सुनाई। जब से लाल और उसके साथी पकड़े गए थे, तब से शहर या मोहल्ले के सभी आदमी लाल की मां से मिलने से डरते थे, क्योंकि वह एक विद्रोही की मां थी। एक दिन लेखक अपने पुस्तकालय में मेजनी की कोई पुस्तक देख रहा था जिस पर लाल के हस्ताक्षर थे। वह पुलिस सुपरिटेंडेंट की चेतावनी को याद कर उसे मिटाने वाला ही था कि लाल की मां एक पत्र लेकर उसके पास आई। वह लाल का पत्र पढ़कर सुनाता है। पत्र में लाल ने स्वयं और अपने साथियों के साथ मृत्यु के बाद मां से मिलने की बात की थी। लाल की मां पत्र लेकर चुपचाप चली जाती है, किंतु लेखक बेचैन हो जाता है। वह सो नहीं पाता। उसे लगता है कि लाल की मां करा रही होगी, बेहद दुखी होगी। वह लाल की मां की खोज खबर लेने के लिए नौकर को भेजता है। नौकर आकर बताता है कि वह हाथ में पत्र लिए घर के दरवाजे पर पांव पसारे मृत पड़ी है।